यूपी राज और ध्यानिक सहकारी विप्रन संग हाफिड लखनौ द्वारा बरेली में तिरुपती बालाजी कोल्ड स्टोरिश में आलू क्रे केंद्र खुला किया है हाफिड के सेंटर इंचार्ज तारा सिंग बिश्ट ने बताया कि ये उचना के अंतरकत 650 रुपे प्रतिकुंटल आलू की खरीद होगी इसके लिए आलू किसानों से संपर्क किया जा रहा है जिससे किसान अपना आलू क्रे केंद्र पर ला सके जिले में ये केंद्र नौ अपरेल तक स्थापित रहेगा किसानों का कहना है कि सरकार का ये कदम सराहनिये है इससे किसानों को आलू का उचित मूले मिल सकेगा कि परते प्रदश करने उत्तर प्रदेश के ज़्वालों केशान वो कर प्रसकाद शामोल को मिल गया गए लेले चरण में लगे में ये 7 जिलों में इन्द है ये बाजार हस्ताइब योजना और उसके नतर हुले गये इसी में बरेली भी है बरेली में हमने सेंटर खोल दिया है देस्तारिक से योजना लाग हुई है तीज दिन तक चलेगी और इस सवाधी में हम यहां पर मौजूद रहेंगे कोई भी किसानवाई बरेली का जिसको आलू इसको पेंदर पर बेक्री करना चाहता है अगर उसको ल सब्सक्राइब करना चाहता है अब लगभाग पांसो साड़े पांसो शेसरो तक का जा रहा है राज सरकार ने जो अभी योजना लागू की है पहले कासकार बहुत परिशान था डेड़ सो दो सो रूपए को उनका कट्टा जाता था अब राज सरकार ने योगी जी ने जू साड़े छेसरों पर रेट कर दिया है इससे कासकार को दुगना तिकना फादा होगा और कासकार मजबूत होगा यह बहुत सरहनी कारी है